आपने ये स्टेप उठाया है, इसके लिए मैं आपको सैल्यूट करता हूँ।
मैं आपको सैल्यूट करना चाहती हूँ।
बहुत अरे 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 नहीं नहीं, thank
आप मेरी सर हैं, गुरुजी हैं। आपकी वजह से आज मैं यहाँ पहुँची हूँ।
कि आपकी जर्नी को मोटा मोटा समझें तो ये असरकारी है, यानी कोई सरकार का इसमें फंड नहीं है, लेकिन ये असरकारी है।
thank you. अरे
ग्यारह साल में आप एक लाख लोगों को मतलब जोड़ लिए ऐसे मतलब।
हाँ, पूरा पूरा ग्रुप हो गया है हमारा। उसमें से दस हज़ार से ज़्यादा महिलाएं हैं। ये भगत सिंह जी कोश्यारी ने हमें दिया था, गोवा के गवर्नर थे उस समय वो, उन्होंने, अभी तो महाराष्ट्र के गवर्नर है वो, उन्होंने ये अवार्ड दिया था। ये अलग-अलग एजेंसीज हैं, इंडस्ट्रीज लीडर अवार्ड्स हमको मिला हुआ है 2022 के अंदर, आप देख सकते हैं ब्रांड एम्पावर ने दिया है। जितने भी बड़े नाम आप ले लीजिए, उनकी शुरुआत कहीं ना कहीं कपड़े से हुई, चाहे टाटा, चाहे अंबानी, चाहे बिरला, क्या बोलूँ मैं।
आज मैं आपको असरकारी और असरकारी नीति का एक जबरदस्त उदाहरण दिखाने का प्रयास करूंगा। सबसे पहले तो सर बहुत बहुत स्वागत है। आ, कैसे हैं आप?
एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया। स्वागत तो आपका है सर, आप Surat आए हैं, बहुत बड़ी बात है हमारे लिए, बहुत बहुत धन्यवाद है सर, thank you.
आ, sir एक सवाल मैं आपसे करना चाहता हूं। आज लाखों युवा दस बाई दस के कमरे में तैयारी करता है और परेशान रहता है, माँ बाप घर से पैसा भी भेजते हैं, खर्चा भी भेजते हैं, लेकिन नौकरी नहीं लगती और वो हताश हो जाता है, निराश हो जाता है, परेशान हो जाता है, उसे समझ में नहीं आता है क्या कुछ करें। और वहीं आपको यदि मैं दूसरी तरफ आपको देखूं तो आज आप एक सफल व्यक्तित्व के रूप में उभर कर सामने आए हैं और लाखों लोगों के लिए आप इंस्पिरेशन बने हैं। तो कैसे सर ये सब कर पाते हैं, कैसे सब ये कुछ हुआ है?
नौकरी नौकरी ही होती है।
जी
अगर आप कोई नौकरी करते हैं और आपने 50 साल तक वो काम किया है, आपकी 50 की उम्र हुई है, अब आप रिटायर होने वाले हैं, तो आपके बच्चे को वापस जीरो से शुरू करना पड़ेगा।
जी
कोई आपका बॉस उसको आपकी कुर्सी के ऊपर लाके बिठा नहीं सकता है कि भाई चल बेटा अब तू तेरे बाप के काम को आगे बढ़ा, नहीं, कोई नहीं देता है। लेकिन बिजनेस एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जहां पे आप अगर 50 साल की उम्र में रिटायर होते हैं तो आपके बच्चे उस कुर्सी पे आके बैठ के उस बिजनेस को और बुलंदियों पे लेके जाते हैं। ये बिजनेस की खूबी है सर। मैं भी 20 साल तक नौकरी किया हूं सर, 20 साल तक मैंने नौकरी करी है और 40 की उम्र में मैंने ये स्टेप उठाया कि मुझे खुद का बिजनेस करना है और खुद का बिजनेस करना है प्लस साथ में लोगों को रोजगार भी देना है।
बीस साल तक आप नौकरी किए थे। हम्म हम्म
ये अपॉर्चुनिटी मैंने अपॉर्चुनिटी मैंने 2011 के अंदर सर शुरू करी थी और आज आप देख सकते हैं मैंने अपनी सोच को बदला तो मैंने आज अपना जीवन बदल लिया है।
अभी आप कितने देशों में व्यापार कर रहे हैं सर?
सर डोमेस्टिक तो है ही है, India के अंदर तो पूरे 29 स्टेट में हम लोग काम करते हैं। कोई एक दो स्टेट की बात अगर आप छोड़ दे तो बाकी 30 प्लस कंट्रीज़ के अंदर हम लोग यहाँ से माल भेजते हैं।
थर्टी प्लस कंट्रीज में।
हाँ, मैं सबको कहता हूँ वो 10 बाई 10 के बंद कमरे से बाहर निकलिए, दुनिया बहुत बड़ी है और बहुत कुछ पॉसिबल है जहाँ पे आप कर सकते हैं। Surat की धरती को संभावनाओं का शहर कहा जाता है सर।
यहाँ संभावनाएँ भरी पड़ी है और पूरी दुनिया में संभावनाएँ भरी पड़ी है। खाली दिमाग से एक सरकारी नौकरी का भूत निकाल दीजिए। और मैं वो भी नहीं कहता हूँ कि भूत निकाल दीजिए, आप यार ढूंढते रहिए ना सरकारी नौकरी, कोई बात नहीं है, लेकिन उसके अलावा आपके पास जो समय बचता है उसमें तो कुछ करके दिखाइए।
हम्म। यानी कि आपकी जर्नी को मोटा मोटा समझें तो ये असरकारी है, यानी कोई सरकार का इसमें फंड नहीं है, लेकिन ये असरकारी है। लेकिन बावजूद ना तो कोई युवा इस पर ध्यान दे रहा है, तो जो लोग नौकरी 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 की रट लगा रखे हैं वो ध्यान नहीं देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, एक बहुत जबरदस्त शब्द आपने बोला है, खाली फर्क है इसके अंदर एक सांस लेने का, गैप का।
जी।
आप समझने की कोशिश कीजिएगा, भैया ने बोला असरकारी, ए के बाद गैप आया, लेकिन वो काम नहीं करता है, काम करता है असरकारी, असर के बाद जो गैप आता है, असरकारी काम होना चाहिए। तो ये कितनी बड़ी बात है। काम ऐसा कीजिए जो सरकारी नहीं हो भले ही, लेकिन असरकारी होना चाहिए। समाज के अंदर क्या है सबसे बड़ी चीज, हमारे जो फादर, हमारी जो पुरानी पीढ़ी है, वो एक ही चीज बोलती है, बच्चे पढ़िए, अच्छे मार्क्स लाइए और फिर अच्छी नौकरी कीजिए, शादी कीजिए, बच्चे पैदा कीजिए, रिटायर हो जाइए, आपका काम हो गया।
हम्म। हम्म।
कोई ये नहीं सिखाता है कि आप जॉब सीकर मत बनिए, जॉब क्रिएटर बनिए।
वाह।
आप खुद जॉब करने की बजाय कुछ ऐसा काम कीजिए कि आप दस लोगों को रोजगार दे सकें, तब देखिए क्या मजा आता है। तो ये जो बंधन आपने अपने आप को बांधे हुए हैं ना आप लोग, उससे बाहर आ जाइए। मैंने अपनी सोच को बदला है और उस सोच को बदल के आज हमारी अजमेरा फैमिली के अंदर साढ़े तीन सौ प्लस लोग हैं।
तो यकीनन देश बदल रहा है तो सोच भी बदलने की हमें ज़रूरत है। मैं ये नहीं कहता कि सरकारी नौकरी खराब है, मैं यहाँ पर कैटेगराइज बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूँ। मैं ये नहीं कहता कि सरकारी नौकरी आप मत कीजिए। यदि आपकी इच्छा है, यदि आपको लगता है कि सरकारी नौकरी के माध्यम से देश की हम सेवा कर सकते हैं तो सरकारी नौकरी आप कीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यदि आपको लगता है कि व्यवसाय के जरिए हम देश हित में कुछ अच्छा कर सकते हैं और कई घरों को जो है रोजी रोजगार से जोड़ सकते हैं, कई घरों के जीविकोपार्जन का सहारा बना सकते हैं, तो निश्चित रूप से उस फील्ड में भी जाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, सरकारी नौकरी खराब नहीं है सर, अच्छा है, आप देश की सेवा करते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन लिमिटेशंस है ना सर उसकी।
जी। जी।
500 के आवेदन के ऊपर, 500 एप्लीकेशन के ऊपर आवेदन आते हैं 5-5 लाख लोगों के, 1-1 लाख लोगों के, तो वो कितनों को फुलफिल कर पाएगा? तो आप कुछ ऐसा करें जिससे कि और लोगों को भी रोजगार, उसके पीछे मत भागते रहिए कि मैं तो बस इस साल नहीं लगा है अगले साल लगेगा, अगले साल नहीं लगा है उस अगले साल लगेगा, वो नहीं।
हम्म।
Ajmera Fashion एक अपॉर्चुनिटी देता है आपको, आप ढूंढते रहिए नौकरी या करते रहिए नौकरी, कोई दिक्कत नहीं है।
जी। हम्म।
आप अपने घर से एक छोटी सी अमाउंट, छोटी सी अमाउंट बोलूँ तो सर कितनी अमाउंट, जितने का मोबाइल आप हाथ में लेके घूमते हैं ना, पच्चीस तीस हजार रुपए से आप पच्चीस तीस हजार रुपए से मात्र आपको अपॉर्चुनिटी देता है कि आप घर से बिजनेस कर सकते हैं।
पच्चीस तीस हजार से मात्र, मतलब ये संभव है यदि आप मतलब प्रैक्टिकल देखा जाए बीस पच्चीस हजार का तो नॉर्मल हर कोई मोबाइल चलाता है। तो सर ये आप कह रहे हैं कि पच्चीस हजार लगाकर और एक अच्छा व्यवसाय मतलब शुरुआत किया जा सकता है और लोगों को रोजगार से जोड़ा जा सकता है, कैसे ये संभव है सर? आज
सर घर से संभव है सर, घर से आप दुकान नहीं कर सकते हैं पच्चीस पचास हजार रुपए के अंदर, लेकिन अगर घर पे आप छोटे से आपका कमरा है जहाँ पे आप रहते हैं, वहाँ पे कुछ प्रोडक्ट ले जाके रखते हैं, आप अपने सोसाइटी में, मोहल्ले में या अपने रिलेशन वालों को, लोगों को ये बोलते हैं कि मैं Surat से कपड़ा लेके आया हूँ, Surat का कपड़ा खूब बिकता है सर, Surat से कपड़ा लेके आया हूँ, रिजनेबल रेट में आपको देता हूँ, आपके कोई खर्चे नहीं हैं।
घर से? हम्म। अच्छा, क्या खासियत है Surat के कपड़े में? आप कह रहे हैं Surat का कपड़ा खूब बिकता है, क्या खासियत है Surat के कपड़े में?
इकोनॉमिक रेंज है सर, सबसे बड़ी चीज़। हिंदुस्तान के अंदर कोई भी कपड़े की दुकान कर ले, Surat के बगैर उसकी गति नहीं है। Surat का कपड़ा उसको रखना ही रखना पड़ेगा, चाहे वो Surat आके लेके जाए या वहीं किसी और से, होलसेलर से या डीलर से परचेज कर ले। दूसरी चीज़, Surat में जो बनता है सिंथेटिक यान जो बनता है, वो यहाँ से आप 100 किलोमीटर दूर जाएंगे तो बनता नहीं है, फट जाता है वो यान। तो ये एक बहुत बड़ी यूएसपी है Surat की।
मतलब घर से बैठकर ही शुरुआत कर सकते हैं, वो चाहे महिला हो, चाहे वो पुरुष हो, चाहे वो युवा हो, चाहे वो बुजुर्ग हो, कोई भी शुरुआत कर सकता है।
कोई भी देखिए, नौकरी पैसा करने वाले को भी मैं कहता हूं, आप नौकरी छोड़िए मत, करते रहिए अपनी नौकरी।
हम्म।
आपके घर पे आपके रिटायर्ड फादर हैं या आपकी मदर है, आपकी दीदी है या आपकी वाइफ है, कोई भी हैं, हाउस वाइफ हैं जो, उनको छोटे से रूप में आप इस बिजनेस की शुरुआत करवा दीजिए, ले जाके उनको कपड़ा दीजिए या उनको लेके आइए यहाँ पे, वो परचेज करके लेके जाएंगे, अपने मोहल्ले में, अपने आजू बाजू सोसाइटी में उस कपड़े को बेच के पैसा कमाएंगे।
हम्म। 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 मतलब पच्चीस हजार लगाकर कितना मुनाफा कमाया जा सकता है?
सर एक लेडीज घर से जो बिजनेस करती है वो 25 से 30 परसेंट ऐड करके हमारे कपड़े के अंदर बेचती है, और अगर वही चीज़ किसी अच्छे शोरूम में जाके आप खरीदते हैं तो वो 100 परसेंट, टू हंड्रेड परसेंट तक प्लस करके कपड़ा बिकता है सर।
हम्म। कैसे सर ख्याल आया कि अब हमें मतलब इस तरीके से भी बढ़ना चाहिए, रोजगार के जरिए लोगों को कनेक्ट करना चाहिए, कैसे ख्याल आया सर?
सर एक लाख से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं आज हमारे साथ में, जिन्होंने ये बिज़नेस हमारे साथ जुड़कर स्टार्ट किया, और उसमें से दस, हाँ जी, और दस, ये ग्यारह साल की जर्नी है हमारी।
एक, एक लाख लोग जुड़े हुए हैं। कितने सालों, कितने सालों में? मतलब ग्यारह साल में आप एक लाख लोगों को मतलब जोड़ लिए ऐसे, मतलब
हाँ, पूरा पूरा ग्रुप हो गया है हमारा। उसमें से दस हज़ार से ज़्यादा महिलाएं हैं जिन्होंने इस बिज़नेस को हमारे साथ जुड़कर घर से स्टार्ट किया था, और उसमें से कुछ तो ऐसी हैं जिन्होंने घर से स्टार्ट किया था और अभी शॉप में कन्वर्ट कर चुकी हैं, उनके घर का मेन बिजनेस वो बन चुका है सर। सर कपड़े का बिजनेस ऐसा बिजनेस है, जितने भी बड़े नाम आप ले लीजिए, उनकी शुरुआत कहीं ना कहीं कपड़े से हुई, चाहे टाटा, चाहे अंबानी, चाहे बिरला, क्या बोलूँ मैं, सबकी शुरुआत कहीं ना कहीं कपड़े से ही हुई है और वो तब आगे बढ़े हैं।
हम्म।
मैं नौकरी बारह सौ रुपये में शुरू किया था सर 1992 में जब यहाँ आया था।
बारह सौ में।
बारह सौ रुपये मैंने भी कपड़े की दुकान पे ही नौकरी करी थी, एक अच्छी लीडिंग फर्म थी, वहाँ पे मैंने नौकरी करी। बीस साल तक नौकरी करते करते मैंने महसूस किया कि जो छोटे छोटे व्यापारी आते हैं उनको कोई कपड़ा नहीं देता है। एक महिला आती है कि मेरे को घर से कपड़ा खरीदना, घर से कपड़ा बेचना है, मुझे कपड़ा खरीदना है आपके यहाँ से, एक एक सेट करके मेरे को माल चाहिए, तो उसको मना कर दिया जाता था कि भाई नहीं। तब मैंने ये शुरुआत करी 2011 के अंदर कि मैं उन लोगों को सपोर्ट करूँगा जो छोटे रूप में बिजनेस करना चाहते हैं।
वाह, बहुत अच्छा।
तब मैंने 2011 में Ajmera Fashion की शुरुआत करी थी सर, और आज आप Ajmera Fashion को देख सकते हैं सर। बड़े बुजुर्ग कह के गए कि रोटी, कपड़ा और मकान, ये तीन चीज़ ऐसी है जो असेंशियल है, एकदम ज़रूरत है इंसान की, बेसिक नीड है। पर मैं कहता हूँ साइंस तरक्की कर लेगा थोड़े से दिनों में, शायद कर भी लिया है।
जी।
आप एक कैप्सूल खाएंगे तो आपका पेट भर जाएगा।
जी।
और आज किराए के मकान इतने मिलने लग गए हैं कि मकान नहीं भी है तो आपको किराए पे मकान मिल जाता है। लेकिन कपड़ा एक ऐसी चीज है सर, एक सेकंड भी आप इसके बगैर नहीं रह सकते हैं। एक सेकंड, एक सेकंड भी बिना कपड़े के इंसान नहीं रह सकता है। कपड़ा तो चाहिए ही चाहिए इंसान को। दूसरी चीज, इस बिजनेस को करने के लिए किसी डिग्री की जरूरत नहीं है आपको, कोई पढ़ाई नहीं।
कोई डिग्री की ज़रूरत नहीं।
आप डॉक्टर बनते हैं, आपको चार साल पाँच साल एमबीबीएस या क्या क्या, मैं तो इतना पढ़ा लिखा नहीं हूँ, क्या क्या करना पड़ता है। इंजीनियर बनते हैं तो क्या क्या पीईटी ईटी के एग्ज़ाम देने पड़ते हैं, कितने चार साल वो करना पड़ता है, पाँच साल करना पड़ता है। कोई भी चीज़ आप चले जाइए, लेकिन इसके लिए अगर आपको साग भाजी खरीदनी आती है कोई महिला को, या फिर पैसा गिनना आता है सिर्फ, वो ये कपड़े का बिजनेस कर सकता है। इतना इजी बिजनेस है,
मतलब इसमें कोई इस बिज़नेस में करने के लिए कोई मतलब बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत नहीं है और बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा होने की भी ज़रूरत नहीं है और मतलब ये भी ज़रूरत नहीं है कि हमारा जो है बढ़िया बढ़िया दुकान हो, महंगा मतलब दस लाख बीस लाख रुपए लगाकर दुकान करें, उसकी भी ज़रूरत नहीं।
कोई ज़रूरत नहीं, बिल्कुल नहीं। और घर से ही संभव है।
घर से ही सब कुछ संभव है।
ती, दूस, तीसरी चीज़ और बता दूं एक आपको, ये प्रोडक्ट एक्सपायरी नहीं है इसकी, कोई ख़राब नहीं होता है।
हम्म।
आज नहीं बिका है, दस दिन बाद, दस दिन बाद नहीं, पंद्रह दिन बाद, एक महीने बाद, दो साल बाद, छः महीने बाद बिक जाएगा। ये ख़राब होने वाला प्रोडक्ट नहीं है। और सबसे बड़ी चीज़, हम जिस संस्कृति को फॉलो करते हैं, हम जब जो रिलेशंस निभाते हैं, वहाँ पे साल में दस बीस पचास पीस किसी न किसी को देने लेने के लिए, चाहे शादी ब्याह हो, चाहे एनिवर्सरी हो, चाहे किसी का बर्थडे हो, देने लेने के लिए कहीं ना कहीं चाहिए ही होते हैं सर कपड़े।
जी।
तो ऐसा प्रोडक्ट है, इतनी डिमांड है, तो इसको तो कोई भी करे तो सक्सेस होना ही होना है, कोई रोक नहीं सकता।
आज मैं Ajmera Fashion के ऑफिस में हूं और अजय अजमेरा सर हमारे साथ हैं। लास्ट में आप कुछ क्या कुछ कहना चाहेंगे जो अभी इस वक्त आपको देख रहे हैं और आपकी इंस्पायरिंग स्टोरी सुन के वो काफ़ी मोटिवेट हुए हैं, लास्ट में क्या कुछ कहना चाहेंगे सर?
बस इतना ही कहना चाहता हूँ, खाली मत बैठिए, कुछ ना कुछ करते रहिए। बड़े बुजुर्ग कहते हैं ना, खाली दिमाग शैतान का घर, उलूल जुलूल चीज़ें दिमाग के अंदर आती है। कुछ ना कुछ करते रहिए, कुछ क्रिएटिव कीजिए। आप अगर नौकरी की फील्ड में हैं तो भी कुछ क्रिएशन वहाँ पे दीजिए। टाइम नहीं व्यतीत करना है वहाँ पे कि मेरे को दस हज़ार की नौकरी मिली हुई है, सुबह नौ बजे से शाम को छः बजे तक मेरा काम करना है, चल दिया। नहीं, अगर वहाँ पे ज़रूरत है तो छः बजे के बाद भी बैठना है या नौ बजे से पहले भी पहुँचना है ये काम। तो कुछ न कुछ क्रिएटिव हर फील्ड में करते रहिए और खाली नहीं बैठे। घर पे भी हैं आप, रिटायर्ड भी हैं, तो भी आपको आपका शरीर चलाने के लिए कुछ न कुछ करते रहना चाहिए। अगर उसमें कपड़े का बिजनेस आपको कहीं कुछ मदद कर सकता है तो मैं तैयार हूँ, हमारी टीम पूरी तैयार है, Ajmera Fashion एनी टाइम तैयार है। आप एक कॉल कीजिए खाली, हम स्क्रीन पे नंबर आपको एक दे देंगे, उस नंबर को आप चला दीजिएगा। तो अगर वो आपको कुछ करना है तो मोस्ट welcome है, एनी टाइम welcome है, आप कॉल कीजिए, हम आपको हेल्प करेंगे, हम आपको मदद करेंगे, हमारे बच्चे आपका फ़ोन रिसीव करके आपको गाइड करेंगे कि किस तरीके से आप काम कर सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।